एक शेयर आपको बर्बाद कर देगा और एनएसई पर इस शेयर की ट्रेडिंग एक्टिविटी को कर दिया गया है सस्पेंड। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे तो इसमें पांच लाख पचहत्तर हजार चार सौ पांच इन्वेस्टर फंसे हुए हैं। तो क्या है पूरा माजरा, क्यों हुआ शेयर सस्पेंड, कैसे पंप और डंप हुआ इस शेयर में, एनएसई के इस एक्शन से क्या होगा इफेक्ट, कौन है जिम्मेदार, पब्लिक या बड़े इन्वेस्टर या मार्केट रेगुलेटर, रिटेल भाई के लॉस को कौन भरेगा। तो आज एक आवाज उठाने की कोशिश की है, लास्ट तक वीडियो को देखिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा जिससे आवाज रेगुलेटर तक पहुंचे और कोई एक्शन शायद हो सके। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Premium लर्निंग और Premium अपडेट के लिए मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, जहां अनलिमिटेड चीजें दी जाती है। हर वीक में एक वीडियो और डेली मार्केट अपडेट्स, राइट। 799 का प्लान है, ज्वाइन करें। देखिए, हमें फंडामेंटल में नहीं जाना है, हिस्ट्री क्या थी जिसकी वजह से एनएसई को इतना बड़ा स्टेप लेना पड़ा और सस्पेंड करना पड़ा, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले समझ लेते हैं कि एनएसई ने क्या स्टेप लिया है। तो कंपनी के शेयर 14 जून से सस्पेंड हो जाएंगे। कंपनी ने सेबी रेगुलेशन एक्ट 2015 के रेगुलेशन 33 को लगातार दो क्वार्टर फॉलो नहीं किया है। सस्पेंशन के 15 दिन के बाद company Z category trade for trade में ही ट्रेड करेगी और जेड कैटेगरी में भी कंपनी हर वीक के पहले ट्रेडिंग डे ही ट्रेड होगी अगले छह महीने तक। और जब ऐसा होता है तो क्या होता है वो तो मैं बताऊंगा ही, बट ये शुरुआत है जहां पर ट्रेडर का फंसना और मरना तय है, क्योंकि ये न्यूज आते ही 5% का लोअर सर्किट शेयर में लग चुका है। अगर आप एक एक्टिव स्टॉक मार्केट ट्रेडर हैं तो हमारे WhatsApp channel या Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा, बहुत सारी अपडेट आती है, लिंक डिस्क्रिप्शन में। तो छह महीने का टाइम मिला है कंपनी को, अगर उसके बाद भी कंपनी सेबी के रेगुलेशन को फॉलो नहीं करती है तो उस टाइम एनएसई क्या स्टेप लेगी वो टाइम बताएगा, लेकिन अभी के लिए ये निगेटिव न्यूज है। और मोटा-मोटा जो हिस्ट्री कहती है कि जब भी ऐसा होता है तो इस कंडीशन में भैया कंपनी का बंटाधार होता है, रिटेल इन्वेस्टर की लग जाती है। तो कुछ ऐसे बिग इन्वेस्टर थे एक टाइम पे जो इस शेयर की बात बहुत करते थे और यहां तक कि इसको अमेजॉन जैसी बड़ी कंपनी से भी कंपेयर कर देते थे, लेकिन अब शेयर की हालत क्या है वो तो आप चार्ट से देख ही रहे हो, उनका नाम आप कमेंट में बता सकते हो, ठीक है। मई 2024 में देखो कि किस तरीके से इस शेयर में जबरदस्त एक बार डंप, फिर न्यूज पर पंप, फिर डंप, फिर पंप, और रिटेल भाइयों को तो भैया दस रुपए वाला शेयर मोहब्बत लगता है। इसके वीकली चार्ट को भी आप देख लीजिए किस तरीके से भैया दबा के पंप और डंप हुआ 170 से गिरकर 12 तक है, तो लोग डूबे हैं, बराबर है। वो इन्वेस्टर का नाम बताइएगा, दुबई में रहते हैं आजकल। तो ये कंपनी डिजिटल मार्केटिंग सॉल्यूशन की कंपनी और कंपनी के बुरे वक्त की शुरुआत हुई थी 16 सितंबर 2021 को। सेबी ने कंपनी को फॉरेंसिक ऑडिटिंग कराने का ऑर्डर किया था, जिसके लिए सेबी ने दुनिया के one of the top auditor में से एक डेलॉइट को ये काम सौंपा था और कंपनी के बैलेंस शीट में क्या गड़बड़ी थी उसको निकालने को कहा था, जिसके बाद कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट में फ्रॉड पाया गया, जहां कंपनी कुछ प्रीफरेंशियल शेयर और वारंट को मिसयूज करके स्टॉक को मैनिपुलेट की थी। उसके बाद ही कंपनी में लोअर सर्किट लगने लगा जब ये सब न्यूज बाहर आने लग गई और अब फिर एक बार एनएसई ने जोरदार हमला किया। लेकिन अगर आप कंपनी के प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट को देखेंगे तो कहेंगे भैया लास्ट 3-4 सालों में तो गजब का प्रॉफिट बढ़ा है, वो दिखाता हूं। और इसलिए मैं कहता हूं कि खाली ये सब चीज देखने से कुछ नहीं होने वाला है। बैलेंस शीट बहुत अच्छे तरीके से मैनिपुलेट की जाती है, आपको ये चीज समझनी पड़ेगी। यहां पे देखिए, आप ये देखिए नेट प्रॉफिट देखिए, पागल हो जाइएगा, अरे बाबा यही तो है वो रिटेल भाई यहीं पे फंसते ही हैं, उनको कुछ नहीं। ओपीएम परसेंटेज देखो 30-30% का, तो आपको तो दीवाना बना दे कि अरे वाह यही है वो। आरओसी आरओई 15% के ऊपर गए, बहुत बढ़िया। इस पे पहले भी वीडियो बनाई थी, आपको विश्वास दिलाने के लिए यहाँ पे दिखा देता हूँ, क्योंकि आप कहेंगे अब आप बता रहे हो। हमने जब वार्निंग दी थी ना, बहुत गालियां पड़ी थी हमें, बहुत गालियां कि अरे आपको तो कुछ मालूम ही नहीं है, आपको तो कुछ मालूम ही नहीं है। भैया लिए लो, हमें क्या मालूम नहीं है, बता दिया, अब आपकी मर्जी समझना नहीं समझना। तो हम आपको अवेयर करने की पूरी कोशिश करते हैं। अब आप अवेयर होते हैं नहीं होते हैं, पेनी स्टॉक में डूबते हैं, ये आपका थॉट प्रोसेस है। देखिए अब लर्निंग क्या है, पेनी स्टॉक बिग रिटर्न देता है, ये स्टॉक भी दिया, लेकिन वहीं पर मैनिपुलेशन भी होता है, बहुत बड़ा गेम प्लान होता है, जहां पर promoter, media house, balance sheet manipulation बहुत तरह की चीज़ होती है। तो पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप एकदम जान लें कि अगर आपका इन्वेस्टमेंट 100 रुपया का तो सिर्फ 1 रुपया लगाएं पेनी स्टॉक में, जिससे कि डूबे तो कभी तकलीफ ना हो। अब इस ओवरऑल सिनारियो से क्या इंपैक्ट आ सकता है? हो सकता है शेयर डिलिस्ट हो जाए और यहाँ पर लोग अब बेचना शुरू करेंगे, शेयर के भाव गिरने चालू हो जाएंगे। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल है कि स्टॉक में मूवमेंट होना, नॉर्मल पब्लिक का फंसना, सेबी या एक्सचेंज की अब नींद खुलनी, अब क्यों खुला? ठीक है, नॉर्मल पब्लिक के तो पैसे डूब गए, कमाने वाले कमा के निकल गए, पंप डंप वाले कमा के निकल गए, बिग इन्वेस्टर साहब कमा के निकल गए, मतलब दुनिया कमा के निकल गई। डूबा कौन? डूबा सिर्फ और सिर्फ रिटेल भाई। तो मेरा ये कहना है कि सिर्फ शेयर को सस्पेंड कर देने से क्या होगा? कुछ नहीं होगा।
एक ऐसा कानून लाया जाए जिसमें जो जो इसमें भागीदार हैं, चूंकि हमें पता नहीं है तो हम किसी पे एलिगेशन नहीं लगा सकते, बट हम कहते हैं कि ऐसी घटना चूंकि स्टॉक मार्केट में बहुत होती है और अब सेबी बहुत अच्छा काम कर रही है, बहुत दिनों दिन नए नए रूल ला रही है, तो प्लीज़ मेरी दरख्वास्त है कि इस वीडियो को इतना शेयर करें जहां पर सेबी ये सोचे कि डेफिनेटली, क्योंकि ये एक्सचेंज ने किया है, सेबी क्या करेगी, किस तरीके से, बहुत सारी चीज़ पेंडिंग है, बट एक नया रूल ऐसा है कि जिसमें रिटेल भाई गलती कर रहे हैं कोई बात नहीं, बट कंपनी अगर पैसे चूस के भाग रही है तो भैया कंपनी से पैसे लिए जाएं और उस पैसे को एज अ डिविडेंड के तौर पे किसी भी तौर पे वापस रिटेल भाइयों को दिए जाए। ये मेरी दरखास्त है। कुछ रूल, कुछ तरीका, कुछ सिस्टम बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिससे जो ये फ्रॉड कर रहे हैं ना, वो करने वाले भी डरेंगे कि अरे कल के डेट में मैं करूँगा तो वापस से मेरी गर्दन को इस तरीके से दबोचा जाएगा। वो डरते इसलिए नहीं कि उनको पता है कि अरे ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, स्टॉक को डीलिस्ट कर दिया जाएगा, काम खत्म। वो सारा वेल प्लान चल रहा है कि मेरे पॉकेट में पैसा आ गया, डूबेगा रिटेल वाला डूबेगा, उनको कोई फर्क नहीं, क्योंकि उनको थॉट प्रोसेस है वाहियात से वाहियात कितना बुरा हो सकता है, समझ रहे हो, तो वो कितना बुरा हो सकता है सोच के चल रहे हैं। लेकिन जब वहां पे ये सिस्टम क्रिएट हो जाएगा कि ये पैसा जो डूब, खींचा गया है, जो बैलेंस शीट मैनिपुलेट की गई है, वो पैसा भी गवर्नमेंट सरकार से भी एक्सचेंज हमसे खींच सकती है किसी भी तरीके से रूल और मदद से, तब वो करने से डरेंगे। तो ये है मेरा विचार। तो इस वीडियो को हर व्हाट्सएप ग्रुप में, परिवार के ग्रुप में, इंस्टाग्राम पे, हर जगह शेयर कीजिए, जिससे कि सब समझें, सब जाने। लेकिन आपको भी अवेयर होना है, लाल कपड़ा लेके सांड के सामने खड़ा नहीं रहना कि आ बैल मुझे मार, क्योंकि ऐसे स्टॉक में आप ही मार खाओगे। Thank you so much.